Hello Everyone, स्वागते आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में Permanent सरकारी नौकरी का विज्यापन, The Directorate of Secondary Education की तरफ से निकाला गया है इसमें सबी राज्यों के कैनिरेट बिल्कुल आवेधन कर सकते हैं कुछ कंडिशन हैं उन्हें आप अगर पूरा करते हैं ट्रेंड ग्राज्यों टीजर्स में जो सब्जेक्ट हैं इसमें 8,004 पोस्ट हैं पीजीटी के अंतगर 2,915 के लगबग जो है वेकेंसी हैं सैलरी काफी अच्छी है, सरकारी नौकरी है पीजीटी में 22,000 से लेकर 97,000 पर मन सैलरी है ट्रेंड पीजीटी के अंतगर 14,000 से लेकर 70,000 तक जो है इसमें सैलरी रखी गई है ठीक है सब्जेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो पीजीटी के अंतगर जो है काफी सब्जेक्ट हैं जैसे की हिंदी है, संस्कृत है, जोग्रफी है, हिस्ट्री है, फिजिक्स, कैमिस्ट्री, जूलोजी, बौटनी काफी सब्जेक्ट हैं, कॉमर्स वाले कैंडिडेट के लिए भी सब्जेक्ट हैं चलिए देख लेते हैं, इसमें आविदन करने के लिए सबसे पहले जो कंडिशन है, वो मैं आप लोगों को बता देती हूं, उसके बाद जो है पूरा नोटिफिकेशन देखेंगे, all the applicants should have employment exchange registration number, जितने भी कैंडिडेट आविदन करेंगे, उनके पास जो है employment exchange registration number होना चाहिए, अगर नहीं भी है नहीं भी है, तो भी आप लोग आविदन तब ही कर सकते हैं form भढ़ने के बाद registration number जो है आप लोग उसके लिए apply कर दे they will also be allowed to apply but they have to obtain employment exchange registration number meditarily before appointment, appointment यदि आपका हो जाता है, उस से पहले आप लोगों, यानि कि उस समय आप लोगों के पास registration number होना चाहिए, ठीक है, जो रोजगार पंजीकरन संख्या होती है, वो आपके पास होनी चाहिए, ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं, all graduate और post graduate teachers की जो vacancy है, पहले भी vacancy मैंने cover की थी TGT के teachers की, अभी PZT के teachers में, जो है subject में आप लोगों को बता देती हूँ, इसमें जो है, PZT के लिए, आपके पास जो है, master degree आपकी होनी चाहिए, subject में ठीक है, बस इतना ही जो है, इसमें मांगा गया है, चलिए देख लेते हैं subject, इसमें PZT में, दो notification है, जिसमें एक notification में 1385 number of vacancy हैं 32 subject इस PDF फाइल में है, जूलोजी में 32 vacancy है, statistics में एक vacancy है, sociology में 14 है, संस्कृत में 23 है उसके बाद जो है, देखें, political science में 65 है, vacancy physics में 41 है, math में 68 है, manipuri में 6 vacancy है, logic and philosophy में 36 है, history में देखें, history में 165 vacancy है, इंदी में 6 है, जूलोजी में 12 है, geography में 32 है, finance में 2 है English में 114 vacancy है, education में 29 है, economics में 78 है commercial arithmetic में 1 है chemistry में 21 है उसके बाद जो है commercial arithmetic में element of statistics में 1 vacancy है business studies में भी 10 vacancy है, business mathematics and statistics में 1 vacancy, botany में 47 है, bordo में 1 है, bengali में 64 है banking में 5 है, asamies में 161 है, anthropology में 4 है, advanced bengali में 18 है, advanced asamies में 115 है, accountancy में 10 vacancy है तो बस master degree आपका जो है in subjects में होना जरूरी है, ठीक है, vacancy जो है कहां से है, तो आपको पता है कि government of asam, the director of secondary education की तरफ से काफी बड़ी संख्या में vacancy जारी की गई है, अब कई candy rate जो की दूसरे राज्य में vacancy आती है, तो उन पर गौर्ड नहीं करते हैं, सबसे पहली मैं आप लोगों को बता दूँ, यदि आप सरकारी नौकरी पाना जाते हैं, तो भारत में किसी भी राज्य में, अगर आप लोग वहाँ form apply कर सकते हैं, तो बिलकुल आप लोगों को करना चाहिए, दूसरे राज्य में भी आप नौकरी करें, क्योंकि आप अगर सोचेंगे कि हमें आप नहीं स्टेट में नौकरी मिल जाए, तो कई बार जो है, ओवरेज भी हो जाते हैं, कैंडी रेट और कई बार जो है, सेलेक्शन तक पहुंसते पहुंसते, कुछ ना कुछ कंडिशन ऐसी हो जाती हैं, कि सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं, और आप महन्ती हैं, तो किसी भी राज्य में अगर vacancy आती है आप जो है एक exam के तुरू अगर selection पा सकते हैं तो बिल्कुल government job पाना जो है आज की time में बहुत बड़ी बात है तो कोई भी राज्य में जहां पर आप vacancy निकलती है subject है qualification है आप form apply कर सकते हैं तो बिल्कुल करिएगा ठीक है तो एक तो यह PZT में vacancy है TZT में जो vacancy थी वो मैंने last video में जो है cover की थी दुबारा से मैं आप लोगों को बता दूंगी इसमें अभी जो है PZT के अंतरगत ही जो है यह number of vacancies 1424 vacancies है salary जो है यहाँ आप देख लें कि pay of scale जो है कितना रहेगा तो 22,000 से लेकर 97,000 पर month रहेगा इसमें जो है 11,800 grade पे जो है इसमें शामिल है और साथ में जो है other elevances जो की राज्यो सरकार के द्वारा दे होंगे वो भी शामिल होंगे आप कई candidate कहेंगे कि इसमें केवल Assam की candidate ही आवेदन कर सकते हैं जैसा कि मैंने आप लोगों को बताएगे अप्लिकेशन सार इंवाइटीड फ्रॉम एलिजिवल इंडियन सिटीजन ठीक है और पर्मानेंट रेजिडेंस ऑफ असम असम की candidate तो करेंगे ही आवेदन इसमें भारत में किसी भी राज्यो की candidate इस फॉर्म को भाड़ सकते हैं कंडिशन मैंने आप लोगों को जो बताई है कि आपके पास जो है employment exchange registration number असम का होना जरूरी है ठीक है बस ये कंडिशन जो है वो आपको ध्यान में रखनी है और उसके बाद जो है एक और 102 number of vacancy है यह भी PGT teachers की ही है यहां पर अगर आप असमीज मीडियम स्कूल के हैं तो भी apply कर सकते हैं बंगाली मीडियम स्कूल के हैं तो भी apply कर सकते हैं इंग्लिस मीडियम स्कूल से पड़े हैं तो भी apply कर सकते हैं बोडो मीडियम स्कूल से हैं तो भी apply कर सकते हैं ठीक है अब PGT के लिए तो master degree बता ही दिया है और फीज जो है इसमें कितनी लग रही है तो last date जो है इसकी 15 नुवंबर 2024 है 21 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट है 21 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट है और 15 निवंबर last date है unreserved category यानि बाहरी राज्यो के candidate हो या फिर general category जो आसम राज्यो के हो 500 रूपीज इनको pay होगा OBC, MOBC, STST, SC, PWD, others इनके जो है 350 रूपीज जो है यहाँ पर application fees लगेगी ठीक है तो सोज समझ के जो है form apply करिएगा मेरा काम है आप लोगों को vacancy के बारे में सूचित करना यहाँ पर जो है graduate teacher, TGT की जो vacancy है तो इसमें भी जो है 2 PDF file है जिसमें 7,249 जो vacancy है salary यहाँ पर देख लें 14,000 से starting है 70,000 तक है और grade पे 8,700 है इसमें जो है राज्य सरकार के द्वारा जो आने बते हैं वो भी शामिल रहेंगे और इसमें qualification जो है आपके पास जो है graduation 50% marks में होने चाहिए B.Ed होना चाहिए या B.T.A. डिग्री आपके पास होना चाहिए ठीक है इसमें CTAT या TAT तो नहीं माग रहे है यहाँ पर आप देखें जो TGT के teachers की full vacancy है full vacancy जो है 8004 है ठीक है जिसमे science की 2111 है ग्रेजविट टीचर mathematics की 1737 है arts में arts में सभी विश्य आ जाते हैं जैसे की arts के अंतरगर जो है SSD है home science है psychology है यह सभी सब्जेक्ट तो इसमें 3300 जो है वेकेंसी हैं हिंदी में 630 हैं संस्कृत में 226 है वेकेंसी बाकी आवेदन करने वाले के अनिरेट PDF फाइल जो है वो पूरा पढ़ें जैसे ही आप ओफिशल वेबसाइट पर आएंगे यहां पर आप लोगों को प्लिए यह चारों आप लोगों को क्लिक करके पूरे पढ़ने है और पीजीटी के लिए यहां पर यह चारों ठीक है यह आप देख लेंगे अपना सब्जेक्ट देख लेंगे पूरा पढ़ लेंगे अगर आप सारी कंडिशन पूरा करते हैं तो यहां पर application फॉर्म कलिक करक ठीक है बाकी जो है यहाँ पर किसी भी राज्जे के केंडिरेट जो है वो बिल्कुल फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं मैंने आप लोगों को बता दिया कि अगर आप जो है कंडिशन पूरा करते हैं तो चलिए मिलेंगे नेक्स वीडियो में थैंक यू